हर्याना पंच्रायत चुनाओ चुनाओ घोशित और सरपंच चुनने में बहुत बड़ी मुश्किनों का सामना सरपंचों को करना पड़ेगा क्योंकि सरपंच चुनने की परकिरिया को पूरा का पूरा बदल दिया है जी हाँ ऐसी खबर के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वीडियो को लाइक शेयर कीजिए ताकि सभी को नई खबर पता चल सके कि आने वाला जो समय है उसमें सरपंच चुनने की परकिरिया को पूरा का पूरा बदल दिया गया है और इस परकिरिया ये पहल बड़े बड़े बदलाव कर दिये गए हैं जो मैं वीडियो के अंदर बताऊंगी तो वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हर्याना पंचायत चुनाओं में बहुत बड़े बड़े बदलाव कर दिये गए हैं पंचायत चुनाओं के दुरान EVM मशीन में गडबडी को लेकर तरह तरह की शिकायते सामने आती रही हैं। बूत के कुल मतों से अधिक मतदान EVM नेताओं की गाड़ी में पाये जाना ये बहुत बड़ी अब दिक्कतें आ रही हैं और इस जैसी घटनाएं लगातार सुर्ख्यों में बनी रहती हैं। इन सब के बीच पहली बार पंचायती राज संस्थाओं के छटे आम चुनाओ पंचायत समीती सदस्य चुनने के लिए हर्याना के अंदर भी अब EVM मशीनों को लगाया जाएगा। पंचायत समीती चुनाओं में EVM मशीने इस्तेमाल होंगी। वर्ष 2016 में हुए पंचायत चुनाओं में रिवाडी और पंचकुला में जिला परिशद, सरपंच, पंच और पंचायत समीती सदस्य चुनने के लिए EVM मशीनों के बटन दबाए गए थे। अब आम चुनाओं में वोटर, जिला परिशद, पंचायत समीती और सरपंच चुनने के लिए इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीनों का परियोग होगा। इनके महदयम से वोट डलेंगे। और इसके इलावा, जो 20 अपरेल को सुनवाई होनी है, ओड इवन अरक्षन को लेकर हाई कोर्ट में 20 अपरेल को मामले के सुनवाई होनी है, इस दिन सरकार ओड इवन अरक्षन में अपना पक्स रखेगी, क्योंकि महिलाव ने ओड रिज जो ओपन काटेगरी है, उसमें महिलाओं को चुनाव लड़ने से रोका नहीं जा सकता, इसके साथ ही हाई कोर्ट से अपील की गई है कि सरकार के इस फैसले पर रोक लगाई जाए, नई इवियम से होगा मतदान, और निर्वाचन आयोग इस बार चुनाव नई इवियम मश मशीने हैं, वो बैंगलूर से एलेक्टरोनिक वोटिंग मशीने खरी दी जाएंगी, और बताया जा रहा है कि आयोग जल्द से जल्द नई इलेक्टरोनिक वोटिंग मशीने मिलने वाली आयोग को और चुनाव के कागज बत्रित पोलिंग पार्टियों समेत अधिकारियों को चाहिए कि वो collect कर ले और निर्वाचन अधिकारी पिछले महीने चंडिगड से ये ले आए हैं और कितनी EVM चाहिए पूछा आयोग ने राज़ा निर्वाचन आयोग ने रहो तक समेत परदेश के सभी जिला निर्वाचन अधिकारी कारियालों को पूछ लिया है उनको पत्र लिखर पूछा है कि पंचायत समीती की voting इस बार EVM से करवानी तै हुई है ऐसे मैं अधिकारी यह बताएं कि उनके पास कितनी electronic voting machine की जरूरत है आयोग को सरपंच और जिला परिशद जिहां सरपंच और जिला परिशद चुनाव के लिए कितनी EM चाहिए यह बतानी होगी और उसका तो पता है क्योंकि कई साल से यह चुनाव electronic voting machine से करवाय जा रहे हैं पंचायत विभाग के मताबिक इस बार चुनाव के लिए 900 के करीब बूथ बनाए जाएंगे ऐसे में 2700 अतिरिक EVM की अवश्यक्ता और पड़ेगी जिहां 900 के करीब जो बूथ बनेंगे उनमें 2700 एक्स्ट्रा अलग से EVM मशीनों की जरूरत पड़ेगी ये थे बहुत बड़े बदलाओ और अब की बार जो मतदाता है उनको और भी ज़्यादा साउधान होने की जरूरत है क्योंकि अब की बार इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीने यूज होंगी ये थे बहुत बड़े बदलाओ और इन सभी वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को शेर कीजिए ताकि हर किसी को नई खबर पता चल सके वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद